फ्रेंड I.D.Sir.Classes में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों हम लोग त्रिकोणमिति पढ़ रहे थे, इसमें इसके पहले हमने एक वीडियो बना दिया है, यदि वो वीडियो नहीं देखी है तो प्लेलिस्ट से वीडियो जरूर देख लीजिए। ये देखिए Trigonometry का दूसरा वीडियो है। तो देखिए इसमें कुछ कॉन्सेप्ट होते हैं, आपको पता होना चाहिए। कॉन्सेप्ट समझ लेंगे तो ये सवाल एक मिनट में आप लगा सकते हैं। एक मिनट तो बहुत हो गए, बीस सेकंड में लगा सकते हैं। देखिए आप लोगों ने एक फार्मूला पढ़ा होगा कि सेक स्क्वायर थीटा किसके बराबर होता है, one plus tan square theta के बराबर होता है। किसके बराबर होता है, one plus tan square theta के बराबर होता है। तो टेन इधर आएगा तो क्या होगा कि सेक स्क्वायर थीटा माइनस के टेन स्क्वायर थीटा ये किसके बराबर होगा, वन के बराबर हो जाएगा। किसके बराबर होगा, वन के बराबर। अच्छा देखिए यहाँ पर भी स्क्वायर लगा हुआ है, इसमें भी स्क्वायर लगा हुआ, तो A square minus B square का फार्मूला क्या होता है, एक में प्लस हो जाता है, यानी इसको sec theta plus tan theta लिख सकते हैं कि नहीं। एक में प्लस एक में क्या हो जाता है, माइनस हो जाता है, सेक थीटा माइनस के टेन थीटा किसके बराबर होगा, एक। अच्छा देखिए ये इसके ब-, इस, इन दोनों का गुणनफल किसके बराबर, एक है। तो अब जैसे sec theta plus tan theta का वैल्यू निकालना तो ये वाला एक के नीचे चला जाएगा, ये वाला क्या होगा, नीचे चला जाएगा। और जब इसका निकालना होगा तो ये नीचे चला जाएगा। यानी देखिए अगर हमें ऐसे लिखना हो सेक थीटा और प्लस टेन थीटा का वैल्यू कितना होगा, तो ये क्या होगा, एक बटे सेक थीटा माइनस के क्या हो जाएगा, टेन थीटा। या इसी को हम ऐसे भी लिख सकते हैं सेक थीटा माइनस के टेन थीटा, ये किसके बराबर होगा, एक बटे सेक थीटा और प्लस टेन थीटा के क्या होगा, बराबर होगा। तो दोनों एक ही फार्मूले से हैं। तो देखिए इससे जरूर क्वेश्चन पूछता है। और दूसरा ये भी तरी-, इससे और भी एक टाइप का बनता है, ठीक है, तो उसको भी हम समझ लेते हैं, ठीक है। जब वो क्वेश्चन आएगा तभी समझा देते, पहले इस क्वेश्चन को देखते हैं कैसे लगाएंगे, ठीक है। तो देखिए इसमें क्वेश्चन भी दिया है कि sec theta plus tan theta का वैल्यू इतना दिया है, तो sec theta minus tan theta, तो अभी बताए हैं कि सेक थीटा माइनस टेन थीटा का वैल्यू कितना हो जाएगा, क्या होगा, एक बटे तो प्लस में नहीं हो जाएगा, अगर माइनस हो तो यहाँ क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। सेक थीटा प्लस के टेन थीटा, ये लिखना नहीं है, बस आपको समझा रहे हैं, तब एग्जाम में आपको डायरेक्ट लिखना। देखिए माइनस में दिया तो नीचे प्लस वाला आएगा, यहाँ प्लस वाला होता तो यहाँ माइनस होता, तो इसका वैल्यू सीधे सीधे क्वेश्चन में कितना दिया है, वन पॉइंट टू फाइव दिया है, ठीक है। तो दशमलव हटाएंगे तो दो जीरो ऊपर बढ़ जाएगा, पच्चीस चौका सौ, पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस, चार बटे पाँच, तो चार बटे पाँच को दशमलव में चेंज कर दो, तो दशमलव में चेंज करेंगे कितना हो जाएगा, दशमलव जब लगाएंगे तो देखिए चार बटे पाँच है तो दशमलव चालीस हो जाएगा, यानी दशमलव आठ हो जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा इसका, बी वाला सही हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा इसका, बी वाला सही हो जाएगा। देखिए अब हर फार्मूला, हर क्वेश्चन में फार्मूला लिखेंगे नहीं, डायरेक्ट लगाएंगे। कह रहा है कि सेक थीटा टेन थीटा का वैल्यू आठ है, तो sec theta minus tan theta का वैल्यू कितना होगा, सीधी सी बात है एक बटे आठ होगा। कितना होगा, एक बटे आठ होगा। अब एक बटे आठ का वैल्यू ये कितना होता है, दशमलव एक दो पाँच होता है। कितना होता है, दशमलव एक दो पाँच। नहीं पता है तो आप भाग कर लीजिएगा, ठीक है। देखिए एक है नहीं जाएगा, दशमलव लगाएंगे दस हो जाएगा, आठ एक कम आठ दो बचेगा, एक जीरो बढ़ा लेंगे बीस हो जाएगा, आठ दूनी सोलह, चार बचेगा, ये जीरो और बढ़ाएंगे चालीस, आठ पच्चीस चालीस। देखिए आपको कुछ नहीं लगाना, कोई फार्मूला नहीं लिखना है, अगर प्लस दिया तो माइनस कुछ एक बटे में कर देना है। तो इसका आंसर कितना होगा, दशमलव एक दो पाँच, कौन सा होगा, सी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, दिया है कि sec theta plus tan theta बराबर छः दिया है। तो सेक थीटा देखिए इसका ये दूसरा टाइप है, तो अभी बताएं हैं कि जो सेक थीटा, ठीक है, sec theta plus tan theta का वैल्यू कितना दिया है, छः दिया है। तो अगर हम पूछें आपसे कि sec theta minus tan theta का वैल्यू कितना हो जाएगा, तो एक बटे छः हो जाएगा, उसी को उल्टा हो जाएगा। अब इसी को क्या करना होता है, जोड़ देना होता है। तो जब जोड़ेंगे तो क्या होगा, प्लस माइनस कट जाएगा, इधर कितना बचेगा, टू सेक थीटा हो जाएगा। और ये किसके बराबर, छः प्लस एक बटे छः के बराबर हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए जब आपको ये कॉन्सेप्ट पता रहेगा तो ये क्वेश्चन क्यों लिखेंगे, सीधे सीधे नहीं लिखेंगे, मन में कर लेंगे कि ये वाला प्लस माइनस से कर जाता है, इधर टू सेक थीटा बराबर इतना, तब दो से भाग कर लीजिएगा। देखिए ये सेक, हमें तो सेक थीटा का वैल्यू बताना है, तो दो कहाँ इसके नीचे चला जाएगा, यानी इसके भी नीचे आएगा, इसके भी नीचे आएगा। तो जब इसके नीचे आएगा, छः के नीचे आएगा तो कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा, और एक बटे छः के नीचे आएगा कितना होगा, एक बटे बारह हो जाएगा, कितना हो जाएगा, एक बटे बारह हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए अब देखिए तीन प्लस एक बटे बारह मतलब क्या होता है, तीन, इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं तीन सही एक बटे बारह। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, तीन सही एक बटे बारह किस ऑप्शन में है, पहले में, तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा इसका, पहला वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अच्छा देखिए कुछ लोगों को ये डायरेक्ट नहीं समझ में आया है कि छः सही एक बटे छः दो से भाग किए कैसे किए हैं, इसको हम आपको अलग से समझा देते हैं। देखिए हम कहें छः है और इधर कितना है, एक बटे छः था, तो जब इसमें जब दो से भाग करेंगे तो ये तो सीधी सी बात है तीन हो जाएगा। जब इसमें दो से भाग करते इसके नीचे एक, तो ये पलटता है, ठीक है, तो पलटता है तो कितना होगा, एक बटे छः और एक बटे दो, तो एक बटे बारह हो जाता है, ठीक है। अच्छा देखिए कहीं पर तीन सही एक बटे बारह लिखा है, ठीक है, इसका मतलब क्या होता है, ये तीन प्लस एक बटे बारह होता है। यही चीज़ें आपको हम डायरेक्ट बताए हैं, आपको भी डायरेक्ट याद रखना है। अब देखिए जैसे क्वेश्चन को हम समझाए हैं आपको, ठीक है, लेकिन जैसे इसी क्वेश्चन को आपको एग्जाम में लगाना तो sec theta plus tan theta का वैल्यू छः है, तो सेक थीटा का वैल्यू पूछेगा तो आपको डायरेक्ट ध्यान रखना है कि अगर इसका वैल्यू छः है तो इसके माइनस वाले का कितना होगा, एक बटे छः होगा, तो प्लस माइनस टेन वाला कटेगा, इधर कितना बन जाएगा टू सेक थीटा, कितना बन जाएगा टू सेक थीटा बराबर इतना होगा, तो सेक थीटा का वैल्यू कितना होगा, इसका आधा और इसका आधा, तीन बटे तीन सही तीन प्लस एक बटे बारह, जिसका वैल्यू ए होता है, ठीक है। इसको आपको डायरेक्ट करना है तो जब आपका प्रैक्टिस हो जाएगा तब ये सभी क्वेश्चन बीस सेकंड में लग जाएंगे। अगला क्वेश्चन है, देखिए जैसे देखिए यही क्वेश्चन दिया है कि sec theta plus tan theta बराबर चार है, तो माइनस का पूछा है तो सीधी सी बात कितना होगा, एक बटे चार होगा, और एक बटे चार का वैल्यू कितना होता है, दशमलव दो पाँच होता है। नहीं पता है तो देखिए दशमलव लगाएंगे, इधर दस हो जाएगा, चार दूनी आठ, दो बचेगा बीस हो जाएगा, चार पचे बीस। तो ये सब आपको डायरेक्ट याद होना चाहिए। तो किसका हो जाएगा, इसका सी हो जाएगा। अब ये सब याद नहीं करना पड़ता आपको, जब क्वेश्चन लगाएंगे तो आपका प्रैक्टिस हो जाएगा।
तो उम्मीद कर रहे हैं आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है, यदि चैनल पर न्यू है तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। वीडियो आपको अच्छा लगेगा तो लाइक कमेंट करके फीडबैक जरूर दीजिएगा। देखिए इस वीडियो का टारगेट सिर्फ सौ लाइक रखा है, तो कम से कम सौ लोग तो ज़रूर लाइक कर देंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, देखिए अभी आपको समझाए हैं कि जिस तरह से सेक का फार्मूला होता है उसी तरह कोसेज वाला भी होता है। तो कोसेज का फार्मूला क्या होता है, हम जानते हैं कि कोसेज स्क्वायर थीटा किसके बराबर होता है, A one plus cot square के फार्मूले के बराबर होता है। कोसेज स्क्वायर थीटा किसके बराबर, वन प्लस कॉट स्क्वायर के बराबर होता है। अच्छा अब ये कॉट इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, cosec square minus cot square हो जाएगा। भाई ये वाला कॉट इधर जाएगा, cosec square minus cot square हो जाएगा। अब इसको हम क्या लिख सकते हैं, एक में प्लस एक में माइनस, वहीं जैसे अब सेक वाला पढ़े हैं तो क्या होगा, कोसेज थीटा प्लस के कॉट थीटा, ठीक है, और कितना होगा, कोसेज थीटा माइनस के कॉट थीटा, ये किसके बराबर हो जाएगा, एक के बराबर हो जाएगा। अब इसी तरह अगर प्लस का निकालना है तो बट्टे माइनस हो जाएगा, माइनस वाला चला जाएगा, अगर माइनस वाला निकालना है तो बटे में प्लस वाला चला जाएगा, जैसे आप सेक वाला पढ़े हैं। अगर देखिए इसे काट का पूछेगा तो क्या करना है, समीकरण को जोड़ देना है, ठीक है। तो देखिए अभी आपको समझ गए हैं, जैसे पहला फार्मूला वैसे सेम फार्मूला। देखिए सब इस टाइप का सब एग्जाम में पूछता है, चाहे एल पी रहे, ग्रुप डी रहे, एन टी पी सी रहे, सब में पूछता है। तो उम्मीद कर रहे फार्मूला समझ में आ गया होगा। देखिए इसका यूज कैसे करना है, तो इसमें दिया है कोसच प्लस काट का वैल्यू दो है, तो हम जानेंगे इसका माइनस क्या हो जाएगा, कोसच थीटा माइनस के कॉट थीटा, ये कितना हो जाएगा, एक बटे दो हो जाएगा। कितना हो जाएगा, एक बटे दो। अब इसमें ध्यान नहीं देना, इसमें कॉट पूछ लिया, कोसच पूछा हो तो सीधे जोड़ देते हैं, लेकिन कॉट पूछा है तो घटाएंगे, तो जैसे घटाएंगे माइनस हो जाएगा, ये भी क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, और ये भी क्या होगा, माइनस हो जाएगा। तो ऊपर प्लस है नीचे माइनस है तो क्या होगा, कट जाएगा, क्या होगा, कट जाएगा। तो देखिए तो देखिए जब घटाएंगे तो माइनस का प्लस हो जाएगा, क्या होगा, प्लस हो जाएगा, ये माइनस होगा, ये माइनस होगा, बस इतना ध्यान रखना है, ठीक है। तो कॉट थीटा ऊपर है, नीचे भी कॉट थीटा है, तो कितना होगा, टू कॉट थीटा होगा, कितना हो जाएगा, टू कॉट थीटा हो जाएगा। और ये कितना होगा, दो माइनस के एक बटे दो, तो देखो दो में से एक बटे दो जाएगा, दो दूनी चार, और चार में से एक जाएगा तीन, यानी तीन बटे दो हो जाएगा। कितना होगा, तीन बटे दो, और टू कॉट थीटा बराबर तीन बटे तो दो नीचे जाएगा, कितना होगा, तीन बटे चार हो जाएगा, कितना होगा, तीन बटे चार। और तीन बटे चार को हम क्या जानते हैं, अगर नहीं पता तो दशमलव लगाएंगे, कितना होगा, तीस हो जाएगा, चार सत्ते अट्ठाईस, दो बचेगा, चार पचे बीस, यानी दशमलव सात पाँच। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा इसका, सी वाला सही हो जाएगा। कौन सा सही हो जाएगा इसका, सी वाला सही हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा, सी वाला सही हो जाएगा। तो उम्मीद कर रहे हैं अब आपको समझ में आ गया होगा इसका कैसे यूज करना है, ठीक है। देखिए अगर कोसच पूछता तो जोड़ देते, अगर कॉट का पूछा तो घटा देंगे। अगला क्वेश्चन है, देखिए कहाँ पूछा है, एन टी पी सी में पूछा हुआ है। कह रहा sec theta minus tan theta बराबर एक बटे तीन है, तो sec theta plus tan theta का वैल्यू पूछा है, तो एक बटे तीन का उल्टा क्या होगा, एक बटे तीन का उल्टा तीन होगा। लो हो गया आंसर। कितना टाइम लगा, दस सेकंड, ठीक है। तो कौन सा होगा, सी वाला सही हो जाएगा। लाइक जरूर कर दीजिएगा भाई।
देखिए अगला क्वेश्चन दिया है sec theta minus tan theta बराबर दो दशमलव पाँच है तो माइनस का वैल्यू पूछा है तो इसका वैल्यू कितना हो जाएगा? एक बटे माइनस टू पॉइंट फाइव, दशमलव हटाओगे ऊपर दस हो जाएगा, कितना हो जाएगा ऊपर दस, पाँच से काट लो पाँच सौ पच्चीस और पाँच दूनी दस, पाँच दूनी कितना होगा दस, यानी दो बटे पाँच है तो दशमलव लगाओगे बीस हो जाएगा, पाँच चौक बीस यानी दशमलव चार, तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा इसका? बी वाला सही हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा इसका? बी वाला सही हो जाएगा। ध्यान रखना क्वेश्चन को जितने स्पीड में करोगे उतना ही फ़ायदा होता है, ठीक है, उतना ही आपका क्या होगा, फ़ायदा होगा। फ़ायदा ये होता है कि आपको कम एग्जाम में तो हमेशा कितना आप पढ़े हैं, टाइम ही कम पड़ जाता है मैथ रीजनिंग लगाने के लिए, तो जहाँ से आप फास्ट कर सकते हैं वहाँ से फास्ट करिएगा। देखिए अगला क्वेश्चन दिया है कि sec theta plus tan theta बराबर बारह दशमलव पाँच है, तो पूछा है sec theta minus tan theta की वैल्यू, बस इसी का उल्टा तो हो जाएगा, यानी ये कितना होगा बारह दशमलव पाँच, तो दशमलव हटेगा ऊपर दस हो जाएगा, काट दो पाँच दूनी दस, इसको काटोगे पाँच से काटोगे कितना होगा ये पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस होता है, ठीक है। देखिए पाँच दूनी दस पच्चीस पच्चीस। अब देखिए आपको ये आना चाहिए, ठीक है, कि कैसे चेंज करना। जैसे इसमें अगर हम चार का गुणा कर दें, इसमें भी चार का गुणा कर दें तो ऊपर कितना होगा चार दूनी आठ, नीचे पच्चीस चौका सौ हो जाएगा, कितना होगा सौ, और दो अंक दो जीरो तो दो अंक पे दशमलव लग जाएगा, यानी पॉइंट जीरो एट हो जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा इसका? बी वाला सही हो जाएगा। कौन सा होगा? बी वाला सही हो जाएगा। देखिए एक क्वेश्चन दिया है कि sec theta plus tan theta बराबर थ्री पॉइंट टू है, तो सेक थीटा का वैल्यू, अच्छा अभी बताए हैं कि sec theta minus tan theta का वैल्यू कितना होगा, एक बटे में होगा, ठीक है। तो जब जोड़ते हैं तो इधर कितना होता है, यानी इधर कितना होता है टू सेक थीटा बनता है, क्या बनता है टू सेक थीटा। इधर कितना है थ्री पॉइंट टू है, अब प्लस कितना होगा एक बटे थ्री पॉइंट टू हो जाएगा, यही तो होगा। अब ये बताएं जब इससे भाग करते तो ये आधा हो जाता, ये भी आधा होता, तो आधा कैसे करते थे बताएं, ये कितना होगा एक दशमलव छः होगा, कितना होगा एक दशमलव छः होगा, और ये बत्तीस का कितना हो जाएगा चौंसठ हो जाएगा, डबल होता है, नीचे वाला जस्ट क्या होता है डबल होता है। अब देखिए इसका वैल्यू जब भी आप निकालेंगे, ठीक है, तो देखिए एक दशमलव छः से ये तो अब भाई सिंपल सा इसको भाग कर लीजिएगा, ठीक है, दशमलव हटाएंगे तो दस हो जाएगा। अब देखिए ये कितनी बार जाएगा, दस है तो एक बार तो जाएगा नहीं, तो एक जीरो और बढ़ाएंगे तो ये कितना होगा सौ, एक ही बार जा रहा है, यानी दशमलव एक बार जा रहा है। देखिए ऑप्शन का भी सहारा लेंगे, ठीक है। तो अब जब दशमलव पहली बात देखिए दशमलव एक बार जाएगा तो इसी में तो जुड़ेगा भाई, एक दशमलव छः ए है और दशमलव एक जोड़ेंगे तो कितना होगा एक दशमलव सात, एक दशमलव सात से एक ही ऑप्शन शुरू है सी, डायरेक्ट लगाना, दो दशमलव आठ तो होगा नहीं, एक दशमलव छः या कुछ जुड़ेगा तो एक दशमलव छः ही, इतना भी नहीं हो रहा तो सीधे सीधे एक दशमलव सात हो जाएगा, पूरा भाग करने की जरूरत नहीं है। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा इसका? सी वाला सही हो जाएगा। तो उम्मीद कर रहे हैं ये भी कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गए होंगे। अब नेक्स्ट वीडियो में इससे भी खतरनाक टॉपिक सीखेंगे, बस वीडियो को आप सौ लोग लाइक कर दीजिएगा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।